नमस्कार, मैं डॉक्टर विपिन बंसल, वास्तु कंसल्टेंट। आज मैं आपको एक नई फैक्ट्री के सेटअप के बारे में बताना चाहूँगा। आप अपनी Spinning mill लगाने जा रहे हैं, यानी कॉटन से धागा बनाने की फैक्ट्री लगाने जा रहे हैं, या आपकी अपनी फैक्ट्री लगी हुई है जिसमें कॉटन से आप धागा बनाते हैं और आपकी फैक्ट्री अच्छी नहीं चल रही, तो आप मेरी इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, सुनिएगा, समझिएगा और विचार कीजिएगा। आपको लगता है कि मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी सही है तो आप अपने यहाँ पर छोटे-छोटे बदलाव करके भी अच्छे रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं। आज मैं जो आपको बताने जा रहा हूँ वो नया सेटअप कैसे लगाएं उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। आपका प्लॉट ईस्ट फेसिंग है और आप उसमें Spinning mill लगाने जा रहे हैं, धागा बनाने की फैक्ट्री लगाने जा रहे हैं, तो आपको अपनी फैक्ट्री में सेटअप किस प्रकार से करना चाहिए। सबसे पहले तो आपकी फैक्ट्री अपनी ईस्ट फेसिंग यानी पूर्वमुखी है, तो उसमें सबसे पहले जो ध्यान रखना है, आपकी फैक्ट्री यानी कि जो भी आपकी जगह है वो जगह रोड के लेवल से हमेशा ही ऊंची होनी चाहिए, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, जब आप अपनी बिल्डिंग बनाएं तो बिल्डिंग बनाते समय इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि आपके यहाँ जो फर्श की ढलान है वो साउथ वेस्ट कॉर्नर से नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर की ओर होनी चाहिए। पानी का अंडरग्राउंड टैंक, सबमर्सिबल या borewell, rain water harvesting tank, fire के लिए अंडरग्राउंड वाटर टैंक कहाँ पर बनाने हैं, मैं वो सारी जानकारी आपको अपनी इस वीडियो में दूंगा। सबसे पहले तो आपको अपना जो मेन गेट लगाना है वो मेन गेट नॉर्थ ईस्ट में ईस्ट वॉल पर, यहाँ पर आपको अपना मेन गेट लगाना है। मेन गेट के ठीक साथ में आपने गार्ड रूम बनाना है। गार्ड रूम के साथ ही आप अपना ड्राइवर रूम बना सकते हैं और इसी के साथ में ईस्ट की दीवार के साथ आप अपनी गाड़ियों की पार्किंग भी बना सकते हैं। आप जब गार्ड रूम बनाए, ड्राइवर रूम बनाए, तो वहाँ का जो फर्श का लेवल है वो बाहर के फर्श के लेवल के बराबर होना चाहिए। आपने अपने यहाँ पर ट्रांसफार्मर कहाँ लगाना है? ट्रांसफार्मर आपको अपने यहाँ पर साउथ ईस्ट जोन में, यहीं पर आपने अपना ट्रांसफार्मर लगाना है और यहीं पर साउथ की दीवार के साथ आप अपना जनरेटर लगाएं। इसी के साथ आपने अपने यहाँ पर इलेक्ट्रिक मीटर रूम भी बनाना है, वो रूम भी आप साउथ ईस्ट कॉर्नर की ओर यहाँ पर इलेक्ट्रिक मीटर रूम बनाएं, यहीं पर आपका अपना ट्रांसफार्मर आ जाएगा और यहीं पर आपका जनरेटर आ जाएगा। पानी का अंडरग्राउंड टैंक आपने नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट जोन में, यानी नॉर्थ सेंटर से नॉर्थ ईस्ट तक, इस जोन में आपने फायर के लिए वाटर टैंक बनाना है, अंडरग्राउंड वाटर टैंक बनाना है, सबमर्सिबल लगाना है। और आपने अपने यहाँ पर रेन वाटर हार्वेस्टिंग टैंक बनाना है, तो वो रेन वाटर हार्वेस्टिंग टैंक आप ईस्ट नॉर्थ ईस्ट में यहाँ पर बनाएंगे तो वो आपको फ़ायदा देगा। फर्श की ढलान मैंने आपको बताया कि साउथ वेस्ट कॉर्नर से नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर की ओर लेकर जानी है। अब आप Spinning mill लगा रहे हैं तो सबसे पहले आपके यहाँ कॉटन के बंडल आते हैं, पूरी की पूरी गाड़ी यहाँ आती है, वो रॉ मटेरियल होता है। उस रॉ मटेरियल की स्टोरेज आपने कहाँ पर करनी है, वो रॉ मटेरियल की स्टोरेज आपने साउथ वेस्ट कॉर्नर में कर दी है। यहाँ पर आपकी रॉ मटेरियल की स्टोरेज होगी और जब रॉ मटेरियल की स्टोरेज करेंगे तो यहाँ का फर्श का लेवल आपकी पूरी फैक्ट्री में सबसे ऊंचा होना चाहिए। रॉ मटेरियल की स्टोरेज आपकी साउथ वेस्ट में होगी। उसी के साथ जब एक प्रोसेस होता है इसका कॉटन से धागा बनाने का, तो उसमें जब कॉटन की छटाई होती है तो कुछ कॉटन ऐसी निकलती है जो वेस्ट होती है, उसको रीप्रोसेस करके उसको दोबारा से सेल कर दिया जाता है। तो उसके लिए स्टोरेज कहाँ बनानी है, वो यहाँ पर साउथ साउथ वेस्ट की ओर बनानी है। अब इसका प्रोसेस करने के लिए मशीन लगाई जाती है, वो मशीन आपने साउथ में यहाँ पर लगानी है। जब वो प्रोसेस हो जाए तो उस कॉटन की भी गांठें बन जाती है, बंडल बना दिए जाते हैं और वो बंडल आपने यहाँ पर रखने हैं। आपके यहाँ इलेक्ट्रिक पैनल यानी कि बहुत सारे पैनल लगाए जाते हैं, एयर कंप्रेशर लगाए जाते हैं, तो वो एयर कंप्रेशर आपने अपने यहाँ पर साउथ साउथ ईस्ट में लगाने। आपने एक बात का ज़रूर ध्यान रखना है, क्योंकि आपका Spinning mill का काम है, क्योंकि कॉटन का काम है, धागे का काम है, तो सेफ्टी पॉइंट आपने ज़रूर ध्यान में रखने हैं। अब आपने अपने यहाँ पर सेटअप कैसे लगाना है, क्योंकि करोड़ों का सेटअप है Spinning mill लगाने का, और सेटअप एक बार जैसे लग जाता है उसको दोबारा से चेंज करना आसान नहीं होता। चेंज करने का मतलब है कि पूरी की पूरे सेटअप को बदलना। तो इसलिए हमें वास्तुशास्त्र के अनुसार जब ये सेटअप लगाना हो तो किस प्रकार से लगाना चाहिए उस बात को ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर हमने रॉ मटेरियल की स्टोरेज की है, यहीं से आपका रॉ मटेरियल इस गेट से, क्योंकि मैंने ये एक बिल्डिंग दिखाई है जो कि चारों तरफ से ओपन है, इसमें नॉर्थ में ओपन स्पेस ज़्यादा है और साउथ में ओपन स्पेस कम है। ऐसे ही वेस्ट में ओपन स्पेस कम है और ईस्ट में ओपन स्पेस ज़्यादा है, जो कि ये वास्तु के बेसिक नियम भी है और इन्हें हमें फॉलो भी करना चाहिए अपनी फैक्ट्री को बहुत बढ़िया चलाने के लिए। रॉ मटेरियल हमने साउथ वेस्ट में रखा है, यहाँ से एक गेट हमने वेस्ट सेंटर से नॉर्थ वेस्ट की ओर निकाला है। यहाँ पर मशीन का सेटअप होता है जिसमें कॉटन के बंडल लगाए जाते हैं, लाइन में बिछाए जाते हैं और उसके ऊपर अल्ट्रावायलेट लाइट लगाई जाती है, जिससे कि जो भी कॉटन के अलावा अलग पार्टिकल्स होते हैं उन पार्टिकल्स को अलग कर लिया जाता है। उसके बाद यहाँ से ये छटाई होगा मशीन के द्वारा, पाइपों के द्वारा ये सेटअप, ये कॉटन यहाँ से निकलकर आगे मशीन के प्रोसेस में चली जाती है।
यहाँ से जब आगे मशीन का प्रोसेस चलता है, क्योंकि वेस्ट से हमने अपनी मशीन को जो लगाया है वो ईस्ट की ओर लगाया है, यानी कि जब वेस्ट में रॉ मटेरियल लगाया और तैयार माल हमारा ईस्ट में निकलेगा। इस प्रकार से हमने सेटअप बनाया है। ये हमने एक अलग से हॉल बनाया है और हॉल की जो अंदर की एंट्री है, जो मशीनरी का सेटअप है, उसकी जो एंट्रेंस है वो भी हमारी वेस्ट नॉर्थ वेस्ट के गेट के ठीक सामने दूसरा गेट लगाया है। यहाँ पर दरवाज़ा भी लगाया जा सकता है और शटर भी लगाया जा सकता है। यहाँ से व्यक्ति के आने जाने का सिस्टम बन जाता है। कॉटन यहाँ से निकलकर इधर मशीनों में चली जाती है। इन मशीनों से बड़े-बड़े कंटेनर के अंदर कॉटन इकट्ठी हो जाती है, रोल बनकर कॉटन इकट्ठी हो जाती है। फिर इन कंटेनर से नेक्स्ट मशीन के अंदर जाती है, उनसे छोटे कंटेनर के अंदर कॉटन इकट्ठी होती है। ये एक अपना धागे बनाने का प्रोसेस होता है। पहले कॉटन को, जो कॉटन फैली हुई होती है उसको रस्सी के रूप में बना लिया जाता है। पहले मोटी रस्सी बनाई जाती है, फिर उसको छोटे कंटेनर में पतली रस्सी बनाई जाती है और उस, आ, कंटेनर को मशीनों में लगाया जाता है। जब धागा बनाने वाली मशीनें लगाई जाती है तो वो मशीनें हमेशा ही लंबी लगती है। वो डेढ़ सौ फुट दो सौ फुट लंबी मशीन होती है, जिसमें लेफ़्ट और राइट, यानी कि ये चार मशीनें लगाई है तो इसके लेफ़्ट में भी राइट में भी कंटेनर लाइन में लग जाते हैं और इनसे कॉटन ऊपर की ओर उठती है और धागे के रूप में बदलती चली जाती है। ये सारा प्रोसेस सभी मशीनों पे इसी प्रकार से होता है। मतलब पूरी मशीन के नीचे कंटेनर लगाए जाते हैं। ये कंटेनर अलग-अलग कलर के भी होते हैं। इसमें भी हमें ध्यान रखना है, कंटेनर ऑरेंज कलर के भी आते हैं, रेड कलर के भी आते हैं, ग्रीन कलर के भी आते हैं और ब्लू कलर के भी आते हैं। तो जो अलग-अलग कलर के कंटेनर है उसमें भी हमें ध्यान रखना चाहिए। जो रेड कलर के कंटेनर है वो कोशिश करें कि साउथ के भाग में रखें, ऑरेंज कलर के कंटेनर भी साउथ के भाग में रखें, ग्रीन कलर के कंटेनर आप ईस्ट साउथ ईस्ट के भाग में या साउथ ईस्ट के भाग में भी रख सकते हैं। ब्लू कलर के कंटेनर आप नॉर्थ की साइड रख सकते हैं। लेकिन ये चीज़ें करना थोड़ा सा पॉसिबल नहीं होता, फिर भी अगर पॉसिबिलिटी हो तो ज़रूर कर लेना चाहिए। जब यहाँ पर कंटेनर लगा दिए जाते हैं और इससे कॉटन से धागा बनता है तो वो धागा बनकर यहाँ पर बाहर निकल जाता है और उसको यहाँ से उठाकर ट्रॉली के थ्रू दूसरी जगह ले जाया जाता है, जिसमें धागे के अंदर मॉइस्चर डाला जाता है। उसके लिए भी एक मशीन लगाई जाती है और उस मशीन के अंदर पूरे के पूरे ट्रॉली को अंदर डाल दिया जाता है और उसमें धागे के अंदर मॉइस्चर दिया जाता है ताकि धागे के अंदर एक स्ट्रेंथ बनी रहे। तो वो मशीन आपने कहाँ लगानी है, वो मशीन आपने नॉर्थ साउथ वेस्ट की ओर लगानी है। यहाँ पर एक अलग से रूम बनाया जाता है। रूम बनाकर उसकी एंट्रेंस साउथ ईस्ट से यहाँ से दे और जो मशीन लगेगी वो मशीन आपकी यहाँ पर लगेगी। इसके अंदर यहाँ से धागे के रोल, मतलब पूरी ट्रॉली अंदर जाएगी, जब इसके अंदर मॉइस्चर आ जाएगा उस ट्रॉली को बाहर निकाल लेंगे और वहाँ से फिर वो धागा पैक होता है। उस धागे को पैक करके वेट करके कहाँ रखना है, वो आपने रखना है नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट में। इस जोन में यदि आप अपना तैयार माल रख देते हैं, फिनिश गुड रख देते हैं, एफजी रख देते हैं, तो मेरा अपना मानना है कि माल बहुत जल्दी फास्ट मूवमेंट पे उठना शुरू हो जाता है और हमेशा प्रॉफिट में रहते हैं। इसी के साथ जो मशीनरी का सेटअप होता है, इसके नीचे भी कुछ गहराई बनती है ताकि जो डस्ट उड़ती है, जो कॉटन की डस्ट उड़ती है, उस डस्ट को कलेक्ट करने के लिए एक प्रोसेस होता है। वो पूरे प्लांट का एक अलग से सेटअप होता है, वो प्लांट के सेटअप के हिसाब से ही वो चलता है। अब मैं आपको बताना चाहूँगा ऑफिस ब्लॉक आपने कहाँ बनाने हैं और तैयार माल कहाँ से निकालना है। ये तो हो गया तैयार माल रखने का स्थान। यहाँ से तैयार माल होने के बाद जो माल निकालना है वो नॉर्थ सेंटर के गेट से यहाँ से तैयार माल को बाहर निकालना है। ये हमारा मेन गेट है, मेन गेट से गाड़ी अंदर आएगी और यहाँ से गाड़ी लोड होगी और यहाँ से गाड़ी लोड होकर बाहर निकल जाएगी। ऑफिस ब्लॉक जो बनाना आपने नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट के भाग में आप अपना ऑफिस ब्लॉक बना सकते हैं। यहाँ पर आपके अपने स्टाफ की सीटिंग बन सकती है, ऑनर भी अपनी सीटिंग चाहे तो वो सीटिंग भी आप अपनी यहाँ पर बना सकते हैं। बस एक बात का ध्यान रखना, आपने अपने यहाँ पर टॉयलेट बनानी है तो वो टॉयलेट आपने नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट जोन में यहाँ पर आप अपने स्टाफ की टॉयलेट बना सकते हैं और यहाँ पर आप अपने लेबर की टॉयलेट्स भी बना सकते हैं। इसी के साथ लेबर की टॉयलेट बनाना चाहिए तो आप यहाँ पर भी अपने लेबर की टॉयलेट्स बना सकते हैं। अब मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा, जो आपका नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर है, इस कॉर्नर में किसी भी प्रकार की कोई स्टोरेज नहीं होनी चाहिए। एक गेट आप नॉर्थ ईस्ट में, नॉर्थ ईस्ट में नॉर्थ वॉल पर लगाएँ, एक गेट आप ईस्ट में नॉर्थ ईस्ट की ओर लगाएँ। गेट लगाएँ, शटर लगाएँ, वो आपकी अपनी इच्छा है। एक एंट्रेंस आपकी ईस्ट नॉर्थ ईस्ट में होनी चाहिए, एक एंट्रेंस नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट में होनी चाहिए और एक माल की एग्जिट पॉइंट जो तैयार माल है उसकी जो एग्जिट होनी चाहिए वो आपका नॉर्थ सेंटर से होनी चाहिए। यदि आप इस प्रकार से अपने Spinning mill का सेटअप कर लेते हैं तो मेरा अपना मानना है कि आपकी फैक्ट्री बहुत बढ़िया चलने लगेगी। मैंने बहुत सारी Spinning mill की विजिट की हुई है और जो मेरा अपना अनुभव रहा है, जिन लोगों ने इस तरीके से सेटअप लगाया है, जिनका रॉ मटेरियल ईस्ट में आता है और तैयार माल वेस्ट में निकलता है, या रॉ मटेरियल नॉर्थ में आता है और तैयार माल साउथ में निकलता है, वो हमेशा ही परेशान रहते हैं। उनका सेटअप अच्छा नहीं चलता, वो अपने सेटअप को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं, क्योंकि ये दो चार करोड़ का काम नहीं है, बहुत मोटी लागत लगती है और सेटअप प्रॉपर तरीके से बनाना पड़ता है। तो इसलिए यदि आप अपनी नई फैक्ट्री लगाने जा रहे हैं तो आप वास्तु का ध्यान रखकर अपनी फैक्ट्री का सेटअप जरूर लगाएँ।
आप हमें अपने यहाँ साइट विजिट के लिए इनवाइट करना चाहते हैं तो आप हमें साइट विजिट के लिए भी इनवाइट कर सकते हैं। आप अपना कीमती समय निकाल कर मेरी वीडियो देखते हैं, उसके लिए मैं आपको तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।